पिछले 12 दिनों से बिहार भारी गर्मी के वज़ा से बहुत ही परिशानिया जहल रहा था लेकिन कल देर रात से बिहार की राजदानी पटना में मौसम में काफी बदलाओ देखने को मिला है आपको बता दे कि बिहार की राजदानी पटना समेथ कई जिलों में कल देर रात जौरधार बारिश होई इस बारिश के बाद से बिहार के राजदानी पटना वासियों को कही न कही मौसम से गर्मी से बहुत ही जाधा राहत मिली है और आज सुबह की बात्यित करें तो राजदानी पटना सहीत बिहार के सभी जिलों में बादल छाय हुए हैं और वहाँ पर बारिश के आसार मौसम विबाग ने जारी किये हैं बता दे कि मुसला धर बारिश होंगे बिहार के राजदानी पटना समेट बिहार के सभी जिलों में कल से मौनसून जो है वो सक्री हो चुका है बिहार में जिस तरीके से पारा 45 डिगरी 44 डिगरी तक पहुंच जा रहा था ऐसे में चिलचिलाती धूप की वज़ा से लोग अब परिशान हो चुके थे कहीं न कहीं वो मौसम का मौनसून का इंतजार कर रहे थे और कल से मौनसून काफी जादा सक्री है और बिहार में अगले जुलाई तक कंटिनू बारिश होने के आसार मौसम विभागने जारी कर दिये हैं यानि कि अब मौसम खुश्णमा लोगों को म मिलनी शुरू हो गई है बता दे आपको कि बिहार के लोगों को गर्मी से मिलनी राहत मिलनी शुरू हो गई है 21 दिनों के बाद पटना का दिक्तमता पान 40 डिग्री सलसियस के नीचे दर्च किया गया है मौसम विभाग पटना ने आज सुपॉल अरीरिया में भारी बारिश ठनका गिरने से दो बच्चे समय चार लोगों की मौत भी हो गई वही राजदानी पटना की बात चीत करें तो कल देर रात गरच के साथ जमा जम बारिश होई मौसम विभाग की और से प्यार के सभी जिले में आज लू या वीशन गर्मी की चेतावनी नहीं दी गई है अग हवा की गती 40-50 किलोमेटर प्रति गंटे की रफ्तार से चलने की संभावनाई जताई जा रही है इसके साथ ही जानवाल की हानी होने के साथ-साथ निचलस्तर में जल जमाओ की इस्तितियां बाधित हो सकती हैं 21 दिनों के बाद बिहार के राजदाने पटना का मौसम 40 डिग चलनल धिया टॉब के साथ देनं